नमस्कार साथियों, Unacademy की NCERT Series में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो NCERT की जो पुस्तक है उसमें हम इसके अगले अध्याय पर चर्चा कर रहे हैं, जो इसका चौथा अध्याय है। और इस पुस्तक का नाम क्या है? आर्थिक विकास की समझ, जो कि कक्षा 10 के लिए सामाजिक विज्ञान की एक पाठ्य पुस्तक आपके सामने बताई गई है। तो कक्षा 10 की पाठ्य पुस्तक है, लेकिन आपके लिए UPSC का जो सिलेबस है इसका Economy का है ना, उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें कई सारे कॉन्सेप्ट ऐसे हैं जो आपसे सीधे प्रश्न के रूप में पूछे जा सकते हैं। और देखिए, सोसाइटी वाला जो एक टॉपिक है उसकी खास बात यही है कि उसमें आपको बहुत विस्तार से चीज़ों को एक बार समझने की आवश्यकता होती है, क्योंकि सोसाइटी का जो भी प्रश्न आपके सामने आएगा वो थोड़ा सा ऐसा आएगा कि आपने जब तक डिटेल में उसके बारे में चीज़ों को समझा नहीं होगा, कुछ मूलभूत अवधारणाओं की आपने समझ नहीं जानी होगी, तो फिर उसका उत्तर कर पाना आपके लिए थोड़ा सा जटिल कार्य होगा। ठीक है, तो आज इस पुस्तक में कुछ जरूरी बातों पर बात करेंगे। इसके अलावा इसमें बहुत सारी बातें आपको ऐसी भी सीखने को मिलेंगी जो कि सीधे-सीधे किस्सों और कहानियों के रूप में बताई गई हैं। तो वैश्वीकरण क्या है, वैश्वीकरण की चुनौतियां क्या हैं, कुछ इस तरह की बातें पुस्तक में आपको मिलने वाली है। क्योंकि अध्याय 4 का नाम क्या है, वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था। अर्थात वैश्वीकरण की जो प्रक्रिया को आप देखते हैं, पूरे विश्व को एक ग्राम समाज के रूप में आप जुड़ा हुआ देखते हैं। आपको पता है कि बाजार में अगर आप चले जाएं तो आपको कई तरह की चीज़ें ऐसी मिल जाएंगी जो कि अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में भी उपलब्ध हैं। आप चाहें आप कार के कई सारे मॉडल खरीद सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे उदाहरण आपको आज के समय बाजार में मिलेंगे। आपको खिलौने मिल जाएंगे बहुत सारे जो अंतर्राष्ट्रीय बाजारों से जुड़े हुए हैं। आप सिनेमा देखने जा सकते हो जहां पर आपको विदेशी या हम कहें हॉलीवुड के द्वारा निर्मित की गई कई सारी मूवीज देखने को मिल जाती हैं। तो ये सभी चीज़ें कैसे संभव हो पा रही हैं? क्योंकि विश्व आपस में अब पहले से कहीं ज़्यादा कनेक्ट है। तो क्या कहता है ये अध्याय, कौन-कौन सी जरूरी बातें हैं जो आपको बताता है। अध्याय 4 वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था। तो बेसिकली आपको दो बातें यहाँ पर लिखी हुई दिख रही हैं। पहला क्या है, वैश्वीकरण, और दूसरा क्या है, भारतीय अर्थव्यवस्था। तो इसमें आपको ये भी समझ में आएगा कि वैश्वीकरण का भारतीय अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ा है, जो कि UPSC के सबसे प्रमुख सवालों में से एक सवाल ये भी है। तो आज के विश्व में अगर आप देखते हैं तो उपभोक्ताओं के रूप में हम में से कुछ के सामने वस्तुओं और सेवाओं के बहुत सारे विकल्प मौजूद हैं, है ना। आप टॉप कंपनीज के डिजिटल कैमरे ले सकते हो, मोबाइल फ़ोन ले सकते हो, टेलीविज़न सेट ले सकते हो, है ना। आप देख सकते हो कि भारत की जो सड़कें हैं आज वहाँ पर आपको हर तरह के इंटरनेशनल ब्रांड की गाड़ियाँ देखने को मिलती हैं। तो आप अब ये मान लो कि पहले वाले वो दिन चले गए जब भारत की सड़कों पर केवल एम्बेसडर कार आपको देखने को मिलती थी, है ना, कुछ एकाध फिएट कारें देखने को मिलती थी। तो आप ये मान सकते हो कि आज का जो विश्व है या भारतीय अर्थव्यवस्था है, वहां पर कई तरह की टॉप कंपनियाँ मौजूद हैं, है ना। आप देखते हो कि भारत में दूसरी कंपनियों के बहुत सारे ब्रांड मौजूद हैं। अगर आप किसी एक चीज़ को लेना चाहो, अगर आप किसी एक कंपनी का मोबाइल खरीदना चाहो तो तुलनात्मक रूप से आपको बहुत सारे मोबाइल फोन्स मिल जाएंगे, है ना। तो आपको ये पता चल गया है कि हमारे देश में अब जो विकल्प हैं वो पहले से कहीं ज़्यादा बढ़ गए हैं। तो कुछ ही वर्षों में हमारा जो बाजार है वो पहले की तुलना में काफ़ी ज़्यादा बदल चुका है। और अगर आपसे कोई सवाल ये पूछे कि आप इन सभी तेजी से होते हुए परिवर्तनों को कैसे देखते हो, तो आप इसका क्या आंसर करोगे, है ना। इसके अलावा इस अध्याय में ऐसे बहुत सारे सवालों पर चर्चा की गई है। तो आप इन तस्वीरों में भी इन सभी गतिविधियों को देख सकते हो, जैसे कई सारे ब्रांड्स आज हमारे यहाँ आ चुके हैं, चाहे वो नेशनल हो या इंटरनेशनल हो, और आपको भारत में वो सभी ब्रांड मिल जाएंगे जो बशर्ते आप यूरोप में या, या अमेरिकी देशों में देख सकते थे। तो कुछ उदाहरण हैं अंतर्देशीय स्तर पर किए जाने वाले। तो अगर आप 20वीं शताब्दी के मध्य तक उत्पादन को देखोगे तो ये बेसिकली देशों की सीमाओं के अंदर ही तैयार किया जाता था, है ना। और इन देशों की सीमाओं को लांघने वाली जो वस्तुएं होती थी उसमें बेसिकली कच्चा माल यूज किया जाता था, खाद्य पदार्थ यूज किया जाता था, है ना, जिनका हम निर्यात करते थे। और तैयार वस्तुओं का हम क्या करते थे, आयात करते थे। और ये मॉडल अगर आप अंग्रेजों के समय से देखोगे, ब्रिटिश काल से देखोगे तो आपको दिखाई देने लग जाएगा, है ना। क्योंकि भारत जब औपनिवेशिक काल में उपनिवेश बना हुआ था तो हम कच्चे माल और खाद्य पदार्थों का ही निर्यात करते थे और जो तैयार की हुई वस्तुएं थी उसको हम क्या करते थे, आयात कर लेते थे, अपने देश में वापस ले लेते थे। तो व्यापार ही एकमात्र जरिया था जो दूरस्थ देश में बैठे हुए लोगों को आपस में जोड़ता था, है ना। और ये जो स्थितियां हैं आपको कब के स्तर पर दिखाई देती हैं, जब भारत जैसे देशों में या विश्व के स्तर पर मल्टी नेशनल कंपनीज मौजूद नहीं थी। मल्टीनेशनल कंपनीज का क्या मतलब होता है, बहुराष्ट्रीय कंपनियां, यानी ऐसी कंपनियां जो एक साथ कई सारे देशों में ऑपरेट करती हैं, है ना। तो एक बहुराष्ट्रीय कंपनी वह है जो एक से अधिक देशों में उत्पादन पर नियंत्रण करती है और अपना स्वामित्व रखती है। क्या करती है, जो उत्पादन पर, किस पर, फिर से ध्यान से सुनिएगा, जो उत्पादन पर नियंत्रण रखती है और अपना स्वामित्व रखती है। तो इस बात को स्पष्ट रखिएगा कि मल्टीनेशनल कंपनी कौन सी है, जो कई सारे देशों में हो, उत्पादन से जुड़ी हो और वहां पर उसका मालिकाना अधिकार भी हो। तो ऐसे प्रदेशों में अपने कार्यालय या फिर अपने कारखानों को खोलते हैं जहां पर श्रम सस्ता हो और अन्य संसाधन इनको मिल सके। उत्पादन की लागत को कम करने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमाने के लिए बहुराष्ट्रीय कंपनियां ऐसा करती हैं। और आपके सामने एक एग्जाम्पल अब यहाँ पर दिया हुआ है। सबसे पहले तो मैं आपसे ये कहूँगा कि उत्पादन के लिए किसी भी देश में उत्पादन के लिए कौन सी प्रमुख चीज़ें हैं जो बहुत आवश्यक है। तो आप सबसे पहले कहोगे श्रम, है ना। दूसरा आप कहोगे पूंजी, तीसरा आप कहोगे भूमि और चौथा आप कहोगे तकनीक या प्रौद्योगिकी। ये चार ऐसी चीजें हैं जो किसी भी उत्पादन के लिए बहुत आवश्यक और बहुत जरूरी है। तो औद्योगिक उपकरणों को बनाने वाली एक मल्टीनेशनल कंपनी है जो संयुक्त राज्य अमेरिका के रिसर्च सेंटर में अपने उत्पादों को डिजाइन करती है, है ना। तो उसके जो पुर्जे हैं आप देखोगे वो चीन में बनाता है। कहाँ बनाता है? चीन में बनाता है। और फिर इन्हें जहाज में लादकर मैक्सिको ले जाता है और पूर्वी यूरोप ले जाता है। यहाँ क्या करेंगे, इन उपकरणों के पुर्जों को जोड़ा जाता है और जो उत्पाद तैयार होता है उसको विश्व भर में बेचा जाता है। तो आपको क्या दिख रहा है कि जो कंपनी है ये एक जगह पर उसका उत्पादन कर रही है, एक जगह पर उसका डिजाइन बना रही है, दूसरी जगह पर उसके कलपुर्जे बना रही है। आप भारत में देखोगे तो भारत जो देश है, भारत ग्राहक सेवा के लिए एक कॉल सेंटर स्थापित कर सकता है, जहां पर जो इसके कस्टमर होंगे इस कंपनी के, उन कस्टमरों को सर्विस देने के लिए भारत से लोग कॉल्स अटेंड करेंगे, उनको सर्विस देंगे, है ना। तो आपको क्या लग रहा है, ये जो कंपनी हुई इसका काम कैसा हुआ? मल्टीनेशनल काम हुआ। अलग-अलग देशों में इसने अपनी जो ब्रांचेस हैं उनको खोल रखा है, अपनी उत्पादन इकाइयां खोल रखी हैं। तो आपको क्लैरिटी मिल रही है कि मल्टीनेशनल कंपनी आप किसे कहोगे, ठीक है। तो इसमें आपको इस एग्जाम्पल में एक बात जो समझ में आ रही होगी वो ये है कि जो बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं वो केवल वैश्विक स्तर पर ही अपना तैयार उत्पाद नहीं बेच रहे, है ना, बल्कि और भी जरूरी बात ये समझने की है कि वस्तुओं और सेवाओं का जो उत्पादन है वो भी विश्व स्तर पर हो रहा है। यानी वैश्विक स्तर पर जो सामानों की बिक्री है, क्या है, सामानों की बिक्री है, केवल वही नहीं हो रही बल्कि उत्पादन भी कैसे हो रहा है, वैश्विक स्तर पर हो रहा है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा, ये भी एक खास बात है जो आपको समझनी है, क्योंकि आने वाले समय में आपको ऐसे बहुत सारे प्रश्नों का उत्तर करना होगा जो सीधे-सीधे इस तरह के आपके सामने बन करके आएंगे, है ना। तो परिणामता क्या होता है, जो उत्पादन प्रक्रिया है, जो उत्पादन प्रक्रिया है वो आपको काफी ज्यादा जटिल ढंग से बनी हुई दिखाई देगी, है ना। इतनी सिंपल नहीं रह गई कि केवल एक ही देश में गए, असेंबली वगैरह लगाई और फिर प्रोडक्शन कर लिया। काफी जटिल है और अलग-अलग देशों में उसको छोटे-छोटे भागों में उत्पादन प्रक्रिया को विभाजित कर दिया गया है और पूरे विश्व में उसको फैला दिया गया है। तो आपने जो उदाहरण देखा उसमें आपको पता चला कि चीन एक सस्ता मैन्युफैक्चरिंग केंद्र होने का लाभ दे पा रहा है। अभी मैं आपको कुछ और एग्जाम्पल बताऊंगा, मतलब इस पुस्तक में आपको क्या है, कुछ एग्जाम्पल्स पुराने दिनों के कोट किए गए हैं, मैं उनको अपडेट करके आपको बताऊंगा। जैसे इस पुस्तक में आपको फोर्ड का एग्जाम्पल मिलेगा, फिलहाल फोर्ड भारत से जा चुके हैं। चीन को एक मैन्युफैक्चरिंग सेक्शन के रूप में या सेंटर के रूप में इस पुस्तक में बना हुआ दिखाया गया है। लेकिन अब चीन की स्थिति पहले से थोड़ा सा बदलती जा रही है। अगर आप देखोगे मैक्सिको और पूर्वी यूरोप, अमेरिका और यूरोप के बाजारों में अपनी जो निकटता है चीन की, उसकी वजह से अभी तक लाभ ले रहा था। भारत में आप देखोगे अत्यंत कुशल इंजीनियर हैं, है ना, जो उत्पादन के तकनीकी पक्षों को समझते हैं। आपको भारत में मिलेगा कि अंग्रेजी बोलने वाले बहुत सारे शिक्षित युवक मौजूद हैं जो अंग्रेजी बहुत अच्छी बोल सकते हैं, है ना। तो वो क्या दे सकते हैं, ग्राहक सेवाएं दे सकते हैं, वो किसी कॉल सेंटर पे काम कर सकते हैं और ऐसा करते भी हैं। तो आपको समझ में ये आएगा कि भारत का जो सिस्टम है, सर्विस सेक्टर है, वो ऐसा क्यों बना हुआ है। तो ये जो सभी चीजें हैं ये क्या है, मल्टीनेशनल कंपनीज को लागत का लगभग 50 से 60% तक बचत कराते हैं, है ना। ये बड़ी वजह है कि मल्टीनेशनल कंपनियां क्यों सीमा पार अलग-अलग देशों में जाकर के उत्पादन करना पसंद करते हैं। तो आप एक सामान्य बात को समझिए, विश्व भर के उत्पादन को एक दूसरे से जोड़ने की प्रक्रिया किस तरह से कार्य करती है। देखिए, सामान्यतः जो बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं उसी स्थान पर उत्पादन इकाई स्थापित करती हैं जो बाजार के नजदीक हो, है ना। जहां पर बाजार पास होगा ये वहां पर ही जाकर के अपनी उत्पादन इकाइयों को लगाएंगे, यानी जहां पर ये मैन्युफैक्चरिंग कर पाएंगे, है ना। क्यों ऐसा करेंगे? क्योंकि वहां पर इन्हें कम लागत पर कुशल और अकुशल श्रम उपलब्ध हो जाएगा। मैंने भी आपको क्या चार आवश्यकताएं बताई उत्पादन की। उत्पादन की चार आवश्यकताएं हमेशा याद रखिएगा, श्रम, भूमि, पूंजी और चौथा क्या है, तकनीक। अब आप देखिए इन्हें क्या-क्या सस्ता मिल रहा है। इन्हें यहाँ पर श्रम सस्ता मिल रहा है जिससे इनकी लागत कम हो जाएगी। साथ ही बहुराष्ट्रीय कंपनियां सरकारी नीतियों पर भी नजर रखती हैं। क्यों रखती हैं? क्योंकि अगर सरकार की नीतियां बहुत कड़ी होंगी तो इन्हें वहां व्यापार करने में बहुत असुविधा होगी। अगर सरकार व्यापार के लिए अनुकूल माहौल नहीं बनाती है, बहुत टैक्स लगाती है, बहुत कड़े नियम होते हैं, अगर आपको एक भी काम, एक भी इकाई स्थापित करनी है तो उसके लिए तुरंत लाइसेंस लेना पड़ता है, है ना। तो कोई भी कंपनी ऐसे देश में जाकर के उत्पादन को नहीं करना चाहेगी, ठीक है। तो उसके हितों का देखभाल करती हो, ऐसी सरकार की आवश्यकता है। बाद में अभी आप अगले अध्यायों में सरकारी नीतियों के बारे में और भी चीजों को देखेंगे। तो जब बहुराष्ट्रीय कंपनियां ये सभी कामों को कर लेती है तो उसके बाद ये क्या करते हैं कि उत्पादन के लिए कार्यालय यानी अपने ऑफिसेस बनाते हैं और कारखानों की स्थापना करते हैं। तो भूमि, भवन, मशीन और कई तरह के उपकरणों की खरीद में ये मुद्रा का इस्तेमाल करते हैं। और भूमि, भवन, ठीक है, मशीन, उपकरण, इन सभी चीजों में ये जो खर्च करते हैं इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है निवेश। क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है निवेश, याद रखिएगा। तो कोई भी निवेश इस मकसद से या इस आशा से किया जाता है कि जो भी परिसंपत्तियां हैं, जो भी एसेट्स हैं, ये लाभ अर्जित करके देंगी। आपको क्या समझ में आया? एसेट्स। अब मैं आपको दो बातें यहां पर बता दूं। एक शब्द है एसेट और दूसरा शब्द है लायबिलिटी।
कौन कौन से दो शब्द हुए? रुकिए इसको थोड़ा सा क्लीन कर लें, वरना ये काफी ज्यादा मैसी सा लग रहा है आपका बोर्ड। तो मैंने आपको दो शब्द बोले हैं, कौन कौन से हैं वो दो शब्द? एक है एसेट और दूसरा है लायबिलिटी। चलिए थोड़ा सा इनको समझ लें, इन दोनों का क्या अर्थ होता है। जो आपकी एसेट है, है ना, अर्थात आपकी परिसंपत्ति है, और जो आपकी लायबिलिटी अर्थात आपकी जिम्मेदारी है। क्या है? आपकी जिम्मेदारी है। अगर मैं आपसे कहूं कि आपने कोई नई मशीन ली है, क्या ली है? नई मशीन ली है जो आपके उत्पादन को बढ़ाएगी। क्या करेगी? उत्पादन को बढ़ाएगी। तो आपने क्या लिया है? एक एसेट ली है। एसेट क्या होता है? जो आपके वैल्यू एडिशन का काम करे। अब अगर मैं आपसे कहूं आपने एक कार खरीदी है, ठीक है, एक कार खरीदी जिसका आप किसी भी तरह की व्यापारिक या व्यावसायिक गतिविधि में इस्तेमाल नहीं करते हो, आप उस कार को केवल केवल अपने ऑफिस जाने के लिए करते हो, और ऐसी कोई बहुत आवश्यकता भी आपको थी नहीं उस कार को लेने की, तो आप हर महीने उस कार का मेंटेनेंस करते हो। क्या करते हो? हर महीने उस कार का मेंटेनेंस करते हो, उसमें पेट्रोल भराते हो, उसकी सर्विसिंग कराते हो, उसके बाद फिर पूरे महीने वो कार खड़ी रहती है। अब ये जो कार है अभी आपके लिए क्या हो गई? अभी आपके लिए लायबिलिटी बन गई, एक जिम्मेदारी बन गई, है ना, जो आपको कोई भी आर्थिक लाभ अर्जित करके नहीं दे रही प्रत्यक्ष रूप से, ठीक है, आर्थिक लाभ नहीं दे रही। अगर आपने इसी कार को टैक्सी के लिए चलाया होता, टैक्सी के लिए निकाला होता, तो आप इसे हर महीने इससे भाड़ा कमाते, है ना, आप भाड़ा वसूल करते और उसी से इस कार का पैसा भी आप कुछ सालों के बाद वसूल कर लेते, तब ये कार आपकी क्या हो जाती? तब ये कार आपकी एसेट बन जाती। तो इस बारे में याद रखिएगा कि जो भी मल्टीनेशनल कंपनीज हैं वो ये चाहती हैं कि उनके द्वारा जो भी खर्च किया जा रहा है वो सभी उनका एसेट बने। तो कभी-कभी मल्टीनेशनल कंपनीज इन देशों की जो स्थानीय कंपनियां हैं, जो लोकल स्तर पर कार्य कर रही हैं, उनके साथ भी उत्पादन मिल करके कर लेती है, उसे संयुक्त उत्पादन कहा जाता है। तो संयुक्त उत्पादन से जो स्थानीय कंपनी है उसको डबल लाभ होता है। क्या लाभ होता है? पहला तो लाभ उसको ये हो गया कि जो मल्टीनेशनल कंपनियां हैं उनका जो अतिरिक्त निवेश है, है ना, उसके माध्यम से उसको धन मिल गया। क्या मिल गया? पैसा मिल गया। दूसरा, इन्होंने क्या किया, जो मल्टीनेशनल कंपनीज है अपने साथ कई सारी बड़ी बड़ी मशीनें लेकर के आए। अब जब ये मशीनें लेकर के आए तो आपको एक बात समझ में आ रही है कि इन मशीनों का क्या करेंगे, उन मशीनों में तकनीक मौजूद है, है ना, तो नवीनतम प्रौद्योगिकियां भी वो अपने साथ लेकर के आते हैं। लेकिन अगर आप देखो तो जो बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं, है ना, उनके निवेश का सबसे आम रास्ता स्थानीय कंपनियों को खरीदना होता है। क्या करते हैं? स्थानीय कंपनियों को खरीद लेते हैं, क्योंकि ऐसा करने से उनको काफी सारे लाभ मिलेंगे। क्या लाभ मिलेंगे? पहला तो उन्हें ये मिलेगा कि जो उस कंपनी का लोकल मार्केट था, क्या था? लोकल मार्केट था, लोकल उसके कस्टमर थे, इन्हें उस तक पहुंच मिल गई, है ना। इनको अलग से कोई नया सेटअप नहीं बिल्ड करना पड़ा, अलग से नई अपनी मार्केटिंग नहीं करनी पड़ी। एक एग्जांपल आपको बताता हूँ। मान लीजिए एक बहुत बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी है अमेरिका की, कारगिल फूड्स, जो इस पुस्तक में एग्जाम्पल के रूप में दी हुई है। कारगिल फूड्स ने क्या किया, एक छोटी भारतीय कंपनी को खरीद लिया। देखिए ध्यान से समझिएगा, कारगिल फूड्स एक एग्जाम्पल है। कारगिल फूड्स ने क्या किया, ये भारत आए और इन्होंने परख फूड्स नामक एक कंपनी को खरीद लिया। ये थे यूएसए की, ये थी भारत की। तो इन्होंने ऐसा कर लिया। तो परख फूड्स ने पहले क्या किया था, भारत के अलग अलग स्थानों पर एक बहुत बड़ा मार्केटिंग सिस्टम बना रखा था। उनके ब्रांड काफी फेमस थे। जो परख फूड है उसके पास चार तेल शोधक केंद्र भी थे, जिस पर अब किसको कंट्रोल मिल गया, कारगिल फूड्स को इस पर कंट्रोल मिल गया। अब जो कारगिल फूड है वो क्या करता है, डेली 50 लाख पैकेट का निर्माण करता है और भारत में खाद्य तेलों की सबसे बड़ी एक प्रोडक्शन कंपनी बन गया है। तो आपको क्या समझ में आ रहा है कि जो मल्टीनेशनल कंपनीज हैं वो किस तरह से कार्य करती हैं। कई बार अगर आप देखोगे मल्टीनेशनल कंपनीज का जो संपत्ति होती है वो कई विकासशील देशों की जीडीपी से भी ज़्यादा होती है। कई सारी जो विकासशील देश हैं उनकी जीडीपी से भी ज़्यादा है। जैसे मैं आपको कुछ एग्जांपल बताता हूँ, गूगल है ना, गूगल मल्टीनेशनल कंपनी है, एप्पल मल्टीनेशनल कंपनी है, फेसबुक या हम कहें मेटा मल्टीनेशनल कंपनी है, आप फ्लिपकार्ट का नाम सुनते हो, ये सभी क्या है, मल्टीनेशनल कंपनी है। एक समय वॉलमार्ट नाम की एक कंपनी थी जो कि भारत आई थी और उसने भारत में फ्लिपकार्ट को खरीद लिया। तो फ्लिपकार्ट का जो मालिकाना अधिकार है किसके पास है, वॉलमार्ट। वॉलमार्ट कहाँ की कंपनी है, अमेरिका की कंपनी है। तो अब आप देखोगे फ्लिपकार्ट से उसने काफ़ी ज़्यादा मुनाफा कमाना शुरू कर दिया है। अगली कंपनी कौन सी है, अमेजॉन। अमेजॉन का कैसी कंपनी, मल्टीनेशनल कंपनी है। तो ये सभी वो बहुत बड़ी, मैंने तो आपको उन बहुत बड़ी कंपनियों का नाम बताया है जो विश्व में कारोबार कर रहे हैं। इसके अलावा बहुत सारी अन्य कंपनियां भी हैं, है ना। तो बहुराष्ट्रीय कंपनियां एक अन्य तरीके से उत्पादन को नियंत्रित करती हैं। कैसे? तो विकसित देशों की जो बड़ी बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं वो छोटे उत्पादकों को उत्पादन का ऑर्डर दे देते हैं एक साथ, है ना। जैसे कपड़े बनाना है, जूते चप्पल बनाना है, खेल के सामान बनाना है, जहाँ साल भर बड़ी संख्या में आप देखोगे छोटे उत्पादक इसका उत्पादन करते रहते हैं। ये एग्जाम्पल मैंने भी आपको दे दिया है, तो यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ। तो साल भर ये लोग क्या करेंगे, उत्पादन करते रहेंगे। तो बहुराष्ट्रीय कंपनियों को इन उत्पादों की आपूर्ति करेंगे। आप देखोगे कि लोगों ने बहुत दूर बैठे लोगों को इस तरह के कामों को दे रखा है।
अब इनके पास जो पावर्स है, क्योंकि इनके पास इतना ज़्यादा फंड है, तो ये वैल्यू को, गुणवत्ता को, आपूर्ति को, श्रम की शर्तों को निर्धारित कर सकते हैं। ये एक साथ बल्क में ऑर्डर दे देंगे और वहाँ पर रहने वाले जो स्थानीय लोग हैं उनको बोल देंगे कि आपको किस तरह से उत्पादन करना है और जो उत्पादन करना है उसके हम आपको कीमत कितनी देंगे, है ना। तो आपको क्या समझ में आ रहा है, जो मल्टीनेशनल कंपनियाँ हैं वे अपने उत्पादन कार्य का प्रसार कर रही हैं। वो विश्व के कई सारे देशों की स्थानीय कंपनियों के साथ मिल रहे हैं और संबंध स्थापित कर रहे हैं। अगर आपसे पूछा जाएगा वैश्वीकरण में मल्टीनेशनल कंपनीज की क्या भूमिका है, तो आपको क्या उत्तर देना है, जो इतनी देर से मैंने आपको अलग-अलग स्तरों पर बातों को समझाया है, है ना। तो अब आपको थोड़ी सी बातें क्लियर हो रही होंगी कि जो उत्पादन है दूर स्थानों पर फैला होगा और परस्पर संबंधित होगा। मल्टीनेशनल कंपनीज की ये खास बात है। बेसिक से ही प्रश्न आपके सामने आएंगे और फिर आपको उनके उत्तर देने होंगे। चलिए अब आते हैं विदेशी व्यापार और बाजारों के एकीकरण पर। लेकिन उससे पहले एक एग्जाम्पल पर चर्चा कर ले जो इस पुस्तक में दिया गया है। मैंने आपको बताया था कि इन्होंने फोर्ड मोटर्स के ऊपर एक एग्जाम्पल दिया है। तो एक अमेरिकी कंपनी थी फोर्ड मोटर्स, जो कुछ समय पहले भारत में काम कर रही थी। तो 26 देशों में उसका प्रसार था और विश्व की लगभग सबसे बड़ी मोटर गाड़ी निर्माता कंपनियों में उसका नाम आता है। तो ये कंपनी उन्नीस सौ पचानवे में भारत आई। जब भारत आई तो उन्होंने चेन्नई के पास 1700 करोड़ रुपए निवेश करके एक बड़ा सा संयंत्र लगा दिया। ये जो संयंत्र है भारत में, इन्होंने कंपनी का आप नाम जानते होंगे महिंद्रा एंड महिंद्रा, उनके सहयोग से लगाया था। 2017 तक फोर्ड मोटर्स भारतीय बाजारों में लगभग अट्ठासी हजार गाड़ियां बेच रहा था और एक लाख इक्यासी हजार कारों का निर्यात कर रहा था, दक्षिण अफ्रीका में, मैक्सिको में, ब्राजील में, यूएस में। ठीक है, तो जो कंपनी है अपने दूरस्थ देशों में संयंत्रों के लिए फोर्ड इंडिया का विकास पुर्जा आपूर्ति केंद्र के रूप में करना चाह रही थी, है ना। ये चाह रहे थे कि जो बाकी के देश है वहां पर जो कंपोनेंट्स है यहाँ से एक्सपोर्ट करें, है ना। ऐसे अगर आप देखोगे एप्पल जो कंपनी है, कौन सी कंपनी है? एप्पल एक मोबाइल निर्माता कंपनी है जो भारत में अब इन्होंने अपना मैन्युफैक्चरिंग एरिया शुरू कर दिया है। बेसिकली असेंबल कर रहे हैं, अभी क्या कर रहे हैं, असेंबल कर रहे हैं और भारत के श्रम का इस्तेमाल करके उन फोनों को बाकी के देशों में भेजने का प्रयास कर रहे हैं। तो अब ये समझिए कि विदेश व्यापार और बाजारों का जो एकीकरण है वो क्या है। देखिए, लंबे समय से विदेश व्यापार अलग-अलग देशों को आपस में जोड़ने का मुख्य माध्यम रहा है, है ना। बाजारों के एकीकरण का क्या मतलब होता है कि एक ही वस्तु है जो अलग-अलग देश के बाजारों में बेची जा रही हो। तो इतिहास में आपने देखा है कि भारत और दक्षिण एशिया को पूर्व और पश्चिम के बाजारों से जोड़ने वाले व्यापार मार्गों और इन मार्गों से होने वाले गहन व्यापार थे। जैसे आपने रेशम मार्ग के बारे में सुना होगा, है ना, रेशम मार्ग। जैसे आज के समय आप देखते हो B R I project, belt and road initiative, जो किसका प्रोजेक्ट है, चीन का प्रोजेक्ट है। एक समय इसे रेशम, रेशम मार्ग कहा जाता था, जिन रास्तों से ट्रेड करते थे, और उसी सिल्क रूट को इन्होंने दोबारा से डेवलप किया है। आज के समय इनके पास बहुत पैसा है इन्वेस्टमेंट करने के लिए और चीज़ों के लिए ट्रेड रूट बनाने का, तो ये यही कर रहे हैं। तो आपको ये भी याद होगा कि व्यापारिक हितों के कारण ही व्यापारिक कंपनियां जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी भारत की ओर आकर्षित हुई थी। भाई सबसे पहले जब यूरोपीय भारत आए थे, ध्यान से समझिएगा, यूरोपीय जब भारत आए थे, जैसे कि वास्को डी गामा आया था चौदह सौ अट्ठानवे, ठीक है, इसी तरह कोलंबस भारत की खोज में निकला था, भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज के लिए, और पहुंच गया था यूएसए। तो क्या इन्होंने ये कहा था कि ये भारत आएंगे और भारत पर शासन या अपनी सत्ता स्थापित कर देंगे? ऐसा तो नहीं था। तो अंग्रेजों का जो भारतीय उपनिवेश बनाने का जो टारगेट था वो बाद में पूरा हुआ। इनका जो पहला मकसद था वो क्या था? व्यापार करने का था। बेसिकली ये व्यापार के लिए भारत आए थे। तो विदेशी व्यापार के लिए बुनियादी कार्य क्या है, ये सबसे पहला सवाल है। देखिए पुस्तक क्या बताती है, अगर सरल शब्दों में कहें तो विदेश व्यापार घरेलू बाजारों अर्थात अपने देश के बाजारों से बाहर के बाजारों में पहुंचने के लिए उत्पादकों को एक मौका देता है। अब आपके सामने यही सवाल बनकर के आ जाएगा, क्या आ जाएगा कि आखिरकार विदेशी व्यापार किसे कहते हैं। देखिए विदेशी व्यापार में दो शब्द निहित हैं, विदेशी और व्यापार, यानी ऐसा व्यापार जो भारत से या अपने देश से बाहर किया जाए, क्योंकि हम लोग भारत में हैं इसलिए हम लोग किसकी बात कर सकते हैं, भारत की कर सकते हैं। तो विदेश व्यापार घरेलू बाजार जो हमारे देश में है और देश के बाजारों से बाहर के बाजारों में पहुंचने के लिए जो उत्पादक है उनको एक मौका दे दे। जो उत्पादक हैं वो केवल अपने देश के बाजारों में ही अपने उत्पाद ना बेचें, बल्कि विश्व के कई सारे देश के बाजारों में भी उत्पाद बेच करके प्रतिस्पर्धा कर सकें। तो इस तरह कहेंगे कि अब जो दूसरे देशों में उत्पादित वस्तुएं हैं उनके आयात से खरीदारों के समक्ष उन वस्तुओं के घरेलू उत्पादन के अन्य विकल्पों का भी विस्तार होगा। यानी अब जो खरीदार हैं, कौन है, खरीदार हैं, उनके पास अब अन्य विकल्प भी होंगे कि वो कई सारी चीज़ों को खरीद सकते हैं, है ना। ऐसे में क्या होगा, घर में यानी आपके देश के भीतर प्रतिस्पर्धा का माहौल बनेगा। कल को आपको ये दिखेगा कि जो सामान है, मान लीजिए कोई खिलौना है, है ना, जो कि आ, किसी दूसरे देश से आया है और भारत के खिलौने से कहीं बेहतर और सस्ता है, तो आप कहोगे कि लोग इसको खरीदना ज़्यादा पसंद करेंगे। इसका मैं एक आपको उदाहरण भी देता हूँ जो कि चीन का एक उदाहरण है, है ना। तो भारत में चीन के खिलौनों का एक उदाहरण देखिए। चीन के जो मैन्युफैक्चरर हैं, है ना, उनको भारत में खिलौने निर्यात करने का एक मौका मिलता है। मौका क्या मिलता है, जहां वे खिलौने अधिक मूल्य पर बेचे जा रहे हैं। तो अगर भारत में खिलौने ज़्यादा मूल्य पर बेचे जा रहे हैं तो इनके पास एक मौका ये आया कि भारत में अपने खिलौने बेच दें।
और अपने निर्यात करना ये वहाँ पर शुरू करते हैं। चीन से भारत में खिलौने भेजना शुरू कर देते हैं। और जब ये ऐसा करते हैं तो देखिए क्या होता है। अब भारत में जो खरीदार है, यानी जो भारत में उपभोक्ता हैं, जो खिलौनों को खरीदना चाहते हैं या खरीदते हैं अपने बच्चों के लिए, तो उनके पास भारतीय और चीनी खिलौनों के बीच में चयन करने का विकल्प आ गया है। पहले क्या था कि जो भारत में बनाया जाता था ये केवल वही खरीद सकते थे, क्योंकि कोई और विकल्प ही नहीं था। तो भारत में जो खिलौना बनाने वाली कंपनियाँ थीं वो इनको महँगे दामों पर खिलौने बेचते थे। अब क्या हुआ कि हमने निर्यात शुरू कर दिया, भारत ने चीन का निर्यात लेना शुरू कर दिया, यानी जो भारत ले रहा है वो भारत के लिए आयात है, चीन जो खिलौने दे रहा है वो चीन के लिए निर्यात है। तो सस्ते दाम पर भी है, नई डिजाइन भी है, तो जो चीनी खिलौने हैं वो भारत के बाजारों में क्या हो गए, ज़्यादा लोकप्रिय हो गए। और एक साल में आप देखोगे खिलौनों की 70 से 80 परसेंट जो दुकानें हैं वहाँ भारतीय खिलौनों का स्थान चीनी खिलौनों ने ले लिया है। और ये कोई कहानी नहीं है, आज भी अगर आप मार्केट चले जाइए, डोरेमोन, पोकेमोन, जो भी आप सोच सकते हैं जो चीन के हैं, मैं उदाहरण अलग भी दे सकता हूँ, जो चीन के खिलौने हैं आपको बाजारों में ठीक ठाक पटे पड़े मिले रहेंगे। लेजर टॉर्च है, कोई उड़ने वाला हेलीकॉप्टर है, ठीक है, और ये सस्ते भी हैं, ये भारतीय खिलौनों की तुलना में सस्ते हैं। तो समझिए क्या हो रहा है, व्यापार के कारण जो चीनी खिलौने हैं वो भारत के बाजारों में आ गए। भारतीय और चीनी खिलौनों की प्रतिस्पर्धा में चीनी खिलौने बेहतर साबित हुए। तो भारतीय खरीदारों के सामने कम कीमत पर खिलौनों के ज्यादा विकल्प आ गए, है ना। आपको दिख रहा है कि अब ये भाई क्यों खरीदेंगे भारत वाला, चीन वाला सस्ता है खरीद लेंगे। इससे क्या होगा, चीन के खिलौना निर्माताओं को अपना व्यवसाय फैलाने का एक मौका मिल गया। इसके उलट अगर आप देखो तो भारतीय खिलौना निर्माताओं को क्या हुआ है, नुकसान हुआ है, क्योंकि अब उनके खिलौने कम बिकते हैं। अभी मैं इसमें आपको अप्रोचेस बताऊँगा कि इसमें लाभ किसको होता है और नुकसान किसको होता है। क्या वैश्वीकरण ने सभी को लाभान्वित किया? नहीं। क्या वैश्वीकरण ने एक तरफ से नुकसान पहुँचाया? नहीं। तो यहाँ पर भी अलग-अलग एंगल आपके सामने आएँगे। तो अगर आप यहाँ पर देखो तो सामान्यतः व्यापार के खुलने से वस्तुओं का एक बाजार से दूसरे बाजार में आवागमन होता है, ठीक है, और बाजार में वस्तुओं के क्या होते हैं, विकल्प बढ़ जाते हैं। क्या होते हैं, विकल्प बढ़ जाते हैं। और दो बाजारों में एक ही वस्तु का मूल्य एक समान होने लगता है। यानी अब आपको दिख रहा है कि भारत में, है ना, भारत में जो चीनी खिलौने हैं अगर वो सस्ते थे, कैसे थे, सस्ते थे, और भारतीय खिलौने क्या थे, महँगे थे। तो अब दो ही विकल्प हैं, या तो जो भारतीय लोग हैं जो अपने खिलौने बनाते हैं उनकी गुणवत्ता को बहुत बेहतर कर दे, फिर भी वो बहुत बेहतर तो होंगे नहीं, उनकी जो कीमत है वो कम करनी पड़ेगी, है ना। तो दो देशों के उत्पादक एक दूसरे से हजारों मील दूर होकर भी एक दूसरे से क्या कर रहे हैं, प्रतिस्पर्धा कर रहे हैं। चीन के किस दुकानदार ने उसको भेजा है आपको नहीं पता, लेकिन उसका खिलौना यहाँ पर भी जो भारत का दुकान वाला बैठा है उससे क्या कर रहा है, प्रतिस्पर्धा कर रहा है। तो इस तरह विदेश व्यापार विभिन्न देशों के बाजारों को जोड़ने या एकीकरण करने में क्या होता है, सहायक होता है। इस बात को याद रखिएगा, ये स्टेटमेंट प्रश्न के रूप में बन करके आपके सामने आ सकता है। तो अब देखिए कुछ सवाल हैं, मान लीजिए अभी पुस्तक पूरी नहीं हुई है, अभी आगे बहुत सारी बातें हैं जो हमें करनी है। बीच बीच में क्या है, इसमें कुछ सवालों को इन्होंने जनरेट किया है। देखिए पहला प्रश्न क्या है, अतीत में देशों को जोड़ने वाला मुख्य माध्यम क्या था, यह अब अलग कैसे है? तो आपको इसका उत्तर करना है क्या था। अगला, विदेश व्यापार और विदेशी निवेश में क्या अंतर होता है, क्या आप बता पाओगे? अगला आप देखो, हाल के वर्षों में चीन भारत से इस्पात आयात कर रहा है, व्याख्या करें कि चीन द्वारा इस्पात का आयात कैसे प्रभावित करेगा। चीन की इस्पात कंपनियों को किसे प्रभावित करेगा, चीन की इस्पात कंपनियों को कैसे करेगा, भारत की इस्पात कंपनियों को कैसे करेगा, और चीन के अन्य औद्योगिक वस्तुओं के उत्पादन के लिए इस्पात खरीदने वाले उद्योगों को कैसे प्रभावित करेगा। एक और सवाल क्या है, चीन के बाजारों में भारत से इस्पात का आयात किस तरह दोनों देशों के इस्पात बाजार के एकीकरण में सहायता करेगा। इसकी भी व्याख्या करनी है कि कैसे दोनों देशों का जो इस्पात का व्यापार है एक सा होगा। क्या आपको लगता है कि ऐसा करने से अगर भारत का इस्पात वहां पर सस्ता है तो वहां पर निर्मित किए जाने वाले इस्पात की जो कीमतें हैं वो भी कम हो जाएंगी? क्या ऐसा संभव है? अभी मैंने आपको उदाहरण से कुछ बातों को समझाने की कोशिश की है, उस तरह से थोड़ा सा सोच करके देखिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आगे क्या लिखा हुआ है कि वैश्वीकरण क्या है, है ना। आपको पता है कि लगभग दो से तीन दशकों से जो अंतर्राष्ट्रीय कंपनियां हैं, क्या है, जो बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं वो विश्व में क्या है, अलग-अलग स्थानों की तलाश कर रही हैं। कैसे स्थानों की? जहां पर उन्हें सस्ता श्रम मिल जाए, है ना, जो उनके बेसिकली आप कहोगे उत्पादन के हिसाब से सस्ते हों, ऐसे स्थानों की तलाश हो रही जो उत्पादन के हिसाब से सस्ते हों, जहां पर उनको कम निवेश में ही उत्पादन ज्यादा मिल जाए। तो वो ऐसे देशों में ज्यादा से ज्यादा निवेश कर रहे हैं। तो आप कहोगे कि बहुराष्ट्रीय कंपनियों के निवेश में वृद्धि हो रही है। साथ ही आप देखोगे कि अलग-अलग देशों के बीच में जो विदेशी व्यापार है उसमें भी तेजी से वृद्धि हो रही है, है ना, व्यापार बढ़ रहा है दो देशों के बीच में। और विदेशी व्यापार का एक जो बड़ा हिस्सा है, विदेशी व्यापार का एक जो बड़ा हिस्सा है वो बहुराष्ट्रीय कंपनियां अपने कंट्रोल में लिए हुए हैं, है ना, एक बड़ा नियंत्रण इनका है। जैसे भारत में अभी आपने फोर्ड मोटर्स का उदाहरण देखा, वो केवल भारत के लिए ही कारों का निर्माण नहीं कर रहा था, वो कारें ऐसी भी बना रहा था जहां पर अपने कारों के पुर्जों को बना करके उनका निर्यात कर सके। तो अधिकांश जो बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं, ठीक है, उसी तरह के क्रियाकलाप और व्यापार से जुड़ी हुई होती हैं। तो इस कहानी को मैं आपको क्यों बता रहा हूं, क्योंकि जैसे जैसे विदेशी व्यापार बढ़ेगा, जैसे जैसे विदेशों में व्यापार बढ़ेगा, है ना, तो वैसे क्या होगा, अधिक विदेशी निवेश आएगा। क्या आएगा, निवेश बढ़ेगा। और जब व्यापार बढ़ रहा है, निवेश बढ़ रहा है, तो अलग-अलग जो बाजार हैं उनका क्या हो रहा है, एकीकरण हो रहा है। मैंने आपको पीछे क्या समझाया था कि व्यापारों का या हम कहें बाजारों का भी एकीकरण होने लग जाता है। तो आपको दिख रहा है कि क्या होने लग रहा है, एकीकरण होने लग रहा है। तो अलग-अलग देशों के बीच में जो संबंध है वो काफी ज्यादा तेजी से बढ़ रहे हैं, क्योंकि मान लीजिए भारत यूएई से सामानों का आयात कर रहा है या निर्यात कर रहा है, तो और यूएई भारत के साथ ऐसा कर रहा है, तो भारत और यूएई के संबंध कैसे होंगे, अच्छे होंगे या खराब होंगे? संबंध अच्छे होंगे, बढ़ेंगे, है ना। और ऐसा ही चीन के साथ आप देख रहे हो, आप एक शब्द सुनते हो कि चीन देशों को ऋण जाल में फंसा रहा है, है ना, ऋण जाल में फंसा रहा है, तो ये चीन ने क्या करके व्यापार कर करके ही लाभ कमाया है। आप एक शब्द सुनते हो कि भारत का चीन के साथ व्यापार घाटा है, क्या है, व्यापार घाटा है, यानी हम चीन को उतने सामान का निर्यात नहीं कर पाते जितना हम उससे आयात करते हैं, अर्थात वो हमें अपने ज़्यादा सामानों को देता है, तुलनात्मक रूप से हम चीन को कम सामान दे पाते हैं। क्लियर हो गया आपको? तो विभिन्न देशों के बीच परस्पर संबंध और तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया ही वैश्वीकरण कहलाती है। क्लियर? इस बात को नोट कर लीजिएगा कि विभिन्न देशों के बीच परस्पर संबंध और तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया ही वैश्वीकरण है और बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ वैश्वीकरण की प्रक्रिया में मुख्य भूमिका निभा रही हैं। ये इसकी परिभाषा हो गई जो आपको लिख करके रखनी है, किसी प्रश्न में आपसे पूछा जा सकता है। तो अलग-अलग देशों के बीच अधिक से अधिक वस्तुओं और सेवाओं, निवेश, तकनीक का आदान प्रदान हो रहा है, है ना। अब आप समझ गए कि ज्यादा से ज्यादा निवेश जा रहा है, ज्यादा से ज्यादा तकनीक जा रही है, वस्तुएँ जा रही हैं, सेवाएँ जा रही हैं, है ना। और पिछले कुछ दशकों की तुलना में दुनिया भर के एक भाग दूसरे के ज्यादा संपर्क में आते जा रहे हैं, क्योंकि ये जो व्यवस्था है काफी तेजी से बढ़ रही है। तो वस्तु, सेवा, निवेश, तकनीक के अलावा भी कई अन्य देशों को आपस में जोड़ने के और भी माध्यम हो सकते हैं। और जो माध्यम क्या-क्या है, जैसे देशों के बीच में लोग इधर से उधर जाते हैं, है ना। आपने टूरिज्म के एक शब्द सुना होगा, टूरिज्म के नाम पर लोग एक दूसरे देशों में यात्रा करने जाते हैं और लोग अक्सर रोजगार के लिए भी जाते हैं, केवल यात्राएँ करने नहीं, बेहतर आय और रोजगार, शिक्षा की तलाश में एक देश से दूसरे देश में चले जाते हैं। लेकिन पिछले कुछ दशकों में ऐसा भी हुआ है कि प्रतिबंध काफ़ी ज़्यादा लग गए हैं, है ना, ताकि लोग एक देश से दूसरे देशों में यात्राएँ ना कर सके या वहाँ जाकर वहाँ पर बस करके वहाँ के संसाधनों पर बोझ को ना बढ़ाएँ। क्लियर हो गया वैश्वीकरण क्या है। अब जो मैंने आपको बताया है वो सब कुछ यहाँ पर लिखा हुआ है, तो आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, आवश्यकता होगी तो इसकी पीडीएफ भी आपको उपलब्ध करा देंगे। अच्छा, आप लोग से एक बात और है कि Telegram चैनल को आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, ताकि जो मेरी स्पेशल क्लासेस होती है, लाइव लाइव इंटरेक्शन होता है लर्नर के साथ, आप वहाँ पर आकर जुड़ पाओगे। तो आपको Telegram चैनल का लिंक कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप उसको एक बार सब्सक्राइब कर लेना। तो जो भी स्पेशल क्लासेस होती है उसकी टाइमिंग आपको वहाँ मिल जाएगी और इन क्लासेस की जो आप यूट्यूब पर देखते हो इनके अगर पीडीएफ की आपको आवश्यकता होगी तो वो भी वहाँ पर उपलब्ध करा देंगे। ठीक है, अब कुछ सवाल, जैसा मैंने आपको बताया कि थोड़े थोड़े से टॉपिक्स करने के बाद इसमें सवाल दिए हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है और लगभग यही सवाल हैं जो इम्पोर्टेंट है, खासतौर से किसके, economy वाले सेक्शन के, क्योंकि मैंने आपको साइंस वाले में पहले भी बताया हुआ है कि सवाल सीधे तौर पर नहीं पूछे जाएंगे, बल्कि उससे आपको कॉन्सेप्ट बिल्ड करने हैं, है ना। और जो कॉन्सेप्ट है वो आपको मेंस में काम आएंगे और प्री में भी काम आएंगे। इसके अलावा जब आप टेक्नोलॉजी पढ़ोगे तब आपके काम आएंगे। लेकिन मैं आपको economy वाली पुस्तक के लिए सीधे कह रहा हूं कि यहाँ पर सवाल आपको सीधे भी देखने को मिल सकते हैं और कई बार कॉन्सेप्चुअल सवाल बहुत पूछे जा रहे हैं। इस बार आप देखोगे 2023 के पेपर में तो ऐसे बहुत सारे सवाल हैं। अब देखिए, वैश्वीकरण प्रक्रिया में बहुराष्ट्रीय कंपनियों की क्या भूमिका है। अभी सीधा सीधा सवाल है। अब आपको अभी मैंने पीछे क्या बताया कि वैश्वीकरण को तेज करने में इसका काम, इसकी भूमिका है। वे कौन से विभिन्न तरीके हैं जिनके द्वारा देशों को परस्पर संबंधित किया जा सकता है? कौन से तरीके हैं, है ना। निवेश हो सकता है, लोग आय और रोजगार के लिए एक दूसरे देशों में जा सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स जो अभी मैंने आपको बताए थे वो सभी आपको एक बार लिख लेना है। अगला क्या है, सही विकल्प का चयन करें। देशों को जोड़ने से वैश्वीकरण के क्या परिणाम होंगे? उत्पादकों के बीच कम प्रतिस्पर्धा होगी, अधिक प्रतिस्पर्धा होगी या प्रतिस्पर्धा में परिवर्तन नहीं होगा। तो ये तो एक कॉमन सा सवाल हो गया। अब आपको इसका आंसर कर लेना है। कमेंट बॉक्स में आंसर मुझे बता दीजिएगा कि देशों को जोड़ने के वैश्वीकरण के क्या परिणाम होंगे। कमेंट सेक्शन में मैं आपका जो आंसर है वो देख लूंगा। अब वैश्वीकरण को संभव बनाने वाले कौन-कौन से कारक हो सकते हैं? अगर आपके सामने सवाल आए कि ऐसे कुछ कारकों का उल्लेख कीजिए जिनके चलते वैश्वीकरण की प्रक्रिया तेज हो रही है, तो आप सबसे पहले एक कारक का जो जिक्र करोगे वो आप कहोगे टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट, यानी प्रौद्योगिकी में विकास होना। ये एक सबसे बड़ा कारण है तकनीकी विकास, प्रौद्योगिकी या आप कहोगे तकनीकी विकास का होना एक बड़ा कारण है जो वैश्वीकरण को तेजी से बढ़ा रहा है। जैसे अगर आप पिछले 50 वर्षों में देखोगे, पिछले 50 सालों में देखोगे तो जो तकनीक है वो बहुत तेजी से बढ़ी है। पिछले 50 सालों में जो तकनीक है बहुत तेजी से बढ़ गई है और लंबी दूरियों तक अगर आप किसी वस्तुओं को पहुंचाना चाहते हो तो बहुत कम लागत पर ऐसा हो सकता है। कैसा? बहुत कम लागत पर ये चीज़ें हो सकती हैं। जैसे आप कई सारे कंटेनरों को देख सकते हो, जो परिवहन है उसको देख सकते हो। तो वस्तुओं को हमने कंटेनरों पर रख करके भेजना आसान कर लिया है। जहाज़ों से, रेलगाड़ियों से, वायुयानों से, ट्रकों पर बिना किसी क्षति के लादा जा सकता है।
अभी जो कंटेनर है आपकी हर चीज़, हर उत्पाद को सिक्योर करके रखेगा। तो जो ढुलाई थी, माल ढुलाई की लागत थी वो कम हो गई। क्या कम हो गई? माल ढुलाई की लागत कम हो गई और माल को बाजारों तक पहुंचाने में तेजी आ गई है। इसी तरह अगर आप देखोगे जो वायुयान है, है ना, वायुयान से जो लागत आती थी अभी तक यातायात की, उसमें भी काफी ज्यादा कमी आ रही है। इसी में अगर आप अगला पॉइंट देखो तो सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी, जिसे आप आईसीटी बोलते हैं, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, इसमें भी काफ़ी तेजी से विकास होता जा रहा है। वर्तमान समय में आपको पता है कि दूरसंचार, कंप्यूटर, इंटरनेट, ये सभी बहुत तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। टू जी, टू जी चलता था पहले मोबाइल फ़ोन में, फिर आप पिछले लगभग 20 सालों में ही देख लो, आज आप फाइव जी और सिक्स जी की बात कर रहे हो, फाइव जी तो आप यूज़ भी कर रहे हो, है ना। आप वॉइस कॉल के बाद आप सीधा वीडियो कॉल कर सकते हो। पहले के समय जहाँ मोबाइल फ़ोन पर कॉल करने का आपको पैसा देना पड़ता था, आज के समय आप व्हाट्सएप जैसी चीज़ों से इंटरनेशनल कॉल free में कर सकते हो, है ना, इंटरनेट के माध्यम से। तो दूरसंचार की जो सुविधाएं हैं, टेलीग्राफ, टेलीफोन, मोबाइल फ़ोन, ये सभी अब कहीं बेहतर हो गए हैं। तो जो सूचनाएं हैं, सूचनाओं का आप बहुत तेजी से आदान प्रदान कर सकते हो, दूरवर्ती क्षेत्रों में संवाद कर सकते हो। आज के समय आपको पता है कि सैटेलाइट कॉलिंग होती है, है ना, यानी कि जो आपके दूरसंचार की व्यवस्थाएं हैं वो किसके माध्यम से, उपग्रहों के माध्यम से कहीं तेज हो गए हैं। उपग्रहों का अब इस समय उप, उपयोग होने लगा है और इसके वजह से चीज़ें बहुत आसान हो गई हैं, काफ़ी तेज हो गई हैं। और जीवन के लगभग हर एक क्षेत्र में आपको दिखने लगा है कि कंप्यूटर का उपयोग हम कर रहे हैं। पिछले अगर आप तीन वर्षों में देखोगे, पिछले दो से तीन वर्षों में जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसका उपयोग भी काफ़ी तेज़ी से अब आपको बढ़ता हुआ दिख रहा है। तो आज से दस साल पहले आप जिस तरह से कंप्यूटरों का उपयोग करते थे, या आज से लगभग तीन साल, दस, चार साल, पाँच साल पहले आप जिस तरह कंप्यूटरों का उपयोग करते थे, आने वाले समय में ये उपयोग भी बहुत तेज़ी से बदल जाएगा। तो आप इस बात को ध्यान में रखिएगा कि आज के समय चीज़ें बहुत तेज़ी से बदलती जा रही हैं, है ना। जैसे पहले आप डाक तार से चिट्ठियां भेजते थे, आज के समय आप मेल का इस्तेमाल करते हो। तो ये सभी चीज़ें ऐसी हैं जिसने वैश्वीकरण को बढ़ावा देने में भूमिका निभाई है। चलिए, तो ये वो सभी बातें हैं जो अभी हमने करी हैं और इसमें एज इट इज़ लिखा हुआ है। लेकिन यहाँ पर ये जो कार्टून है एक सवाल पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, लेकिन लेकिन बिजली कहाँ है, यानी कि वैश्वीकरण जहाँ एक और काफ़ी तेज़ी से बढ़ता जा रहा है, आप इन सभी तकनीकों के बारे में पढ़ रहे हो, वहीं बेचारा ये शख्स बैठ करके पूछ रहा है कि भाई साहब बिजली कहाँ है। यानी ये आपको एक कंट्रास्ट दिखाता है कि आज भी देश के कई सारे एरियाज हैं जहाँ पर बिजली मौजूद नहीं है। तो आपको समझ आ गया। देखिए एक एग्जाम्पल मैं आपको आगे बताता हूँ। सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी ने अलग-अलग देशों के बीच सेवाओं के उत्पादन में भूमिका निभाई है, कैसे। अब देखिए वैश्वीकरण में संचार प्रौद्योगिकी का उपयोग, एक एग्जाम्पल समझिए। लंदन के कुछ पाठक हैं, उनके लिए समाचार पत्रिका की डिजाइन और छपाई दिल्ली में होती है, ठीक है। जो पत्रिका जो छपनी है उसका जो कंटेंट है वो इंटरनेट के माध्यम से दिल्ली के ऑफिस में भेज देते हैं।
आसानी से यहाँ उनको मिल जाता है। अब जो दिल्ली का कार्यालय है वहाँ पर डिज़ाइनर दूरसंचार तकनीकों का यानी कि मोबाइल फ़ोन जैसी तकनीकों का इस्तेमाल करके लंदन कार्यालय से पत्रिका की जो डिज़ाइन है कि किस तरह से भाई पत्रिका को छापना है वो मंगा लेते हैं। अब यहाँ पर क्या किया, पत्रिका को यहाँ छापा और उसको वायुयान के रास्ते जो है उठा करके सीधा लंदन भेज दिया। पेमेंट के लिए भी कोई दिक्कत नहीं आई, किसी को जाना नहीं पड़ा क्योंकि ई बैंकिंग की सुविधा उपलब्ध है और उन्होंने सीधे सीधे जो पैसा है यहाँ पर दिल्ली के एक बैंक में भेज दिया। तो आपको समझ आ गया कि तकनीक किस तरह से कार्य कर रही है। लेकिन यहाँ एक और एग्जाम्पल पढ़िए। ये पत्रिका बहुत अच्छी लग रही है लेकिन मेरी पाठ्य पुस्तिका की छपाई ऐसी क्यों नहीं है, है ना। मैं बड़ी मुश्किल से अपनी पाठ्य पुस्तिका में शब्दों को पढ़ पाती हूँ। तो उनके पिता बताते हैं कि जो छपाई है ये भारत के लोगों के लिए नहीं है, है ना, आम भारतीयों के लिए नहीं है, बल्कि ये विदेशी एक कंपनी के लिए है। यानी आज भी कंट्रास्ट ऐसा है जहां पर हमारे पास बहुत अच्छे मुद्रक नहीं है जो हम अपने लोगों को दे सकें। ठीक है, चलिए तो आप समझते हैं विदेश व्यापार तथा विदेशी निवेश का उदारीकरण। आपने भारत में चीन से खिलौनों को आयात करने का उदाहरण देख लिया है, है ना। मान लीजिए भारत सरकार खिलौनों के आयात पर टैक्स लगा दे, क्या कर दे? देखिए अब ध्यान से समझिएगा, उदारीकरण किसे कहते हैं। क्या उदारीकरण किसे कहते हैं? अब देखिए भारत सरकार उस आयात किए जाने वाले खिलौनों पर, जो खिलौने आ रहे थे ना चीन से और भारत में प्रतिस्पर्धा कर रहे थे, उस पर क्या लगा दे? टैक्स लगा दे। तो क्या होगा? इसका मतलब ये होगा कि जो खिलौनों का आयात करना चाहते हैं, जो भारतीय दुकान वाले हैं, वो खिलौनों का आयात अगर करते हैं, क्या करते हैं? आयात करते हैं, तो उन्हें क्या देना पड़ेगा? टैक्स देना पड़ेगा। टैक्स का मतलब है कि खिलौना जो पहले सौ रुपए का मंगा रहे थे उसमें बीस परसेंट टैक्स देते हैं, अब वो खिलौना इन्हें एक सौ बीस रुपए का पड़ता है। तब ये उसको भारत में कम से कम एक सौ तीस रुपए का बेचे तब इन्हें मुनाफा होगा, यानी अब ये उसको एक सौ दस रुपए का नहीं बेच सकते। क्लियर बात समझ में आ रही है आपको? तो इसकी वजह से क्या होगा, जो खरीदार हैं उनको आयातित खिलौनों की ज्यादा कीमत चुकानी पड़ेगी। अब उन्हें डेढ़ सौ रुपए तक चुकाने पड़ सकते हैं सौ रुपए के खिलौने के। पहले उन्हें यही खिलौना एक सौ बीस तक में मिल जाता था। तो चीन के खिलौने अब भारत के बाजारों में इतने सस्ते नहीं रह जाएंगे, है ना। चीन से उनका जो आयात है वो क्या होगा, अपने आप गिर जाएगा, गिरने लगेगा। इससे जो भारत के खिलौना निर्माता हैं उनको ज्यादा फिर लाभ प्राप्त होने लगेगा। अब ये जो आपने आयात पर टैक्स की बात समझी, इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं व्यापार अवरोधक। क्या कहते हैं? व्यापार अवरोधक, यानी व्यापार में एक तरह से अवरोध उत्पन्न कर देना, इसे कहते हैं व्यापार अवरोधक। तो इसे अवरोधक क्यों कहा है? क्योंकि इसने कुछ प्रतिबंध लगा दिए। क्या किया इसने? कुछ प्रतिबंध लगा दिए। तो ये जो प्रतिबंध है सरकारें इस तरह के प्रतिबंध अक्सर लगाती रहती हैं विदेशी व्यापार को बढ़ाने के लिए या घटाने के लिए। प्रतिबंध लगेगा जब घटाना हो, वो प्रोत्साहन देंगे जब उसको बढ़ाना हो। बेसिकली आप कहो रेगुलेट करने के लिए सरकारें ऐसा प्रयास करती हैं कि देश में किस प्रकार की वस्तुएं कितनी मात्रा में आए और ये जो निर्णय है ये कर लिया जाएगा। अब आज़ादी के बाद से अगर आप देखते हो तो भारत सरकार ने विदेश व्यापार और विदेशी निवेश पर प्रतिबंध लगा रखा था। गौर से समझिएगा, आज़ादी के बाद 1947 के बाद सरकार ने क्या किया था, विदेशी व्यापार पर और विदेशी निवेश पर प्रतिबंध लगा दिया था। क्यों ऐसा किया? ताकि जो देश के उत्पादक हैं उनको विदेशी प्रतिस्पर्धा से संरक्षण मिल सके। संरक्षण क्यों मिल सके? क्योंकि उस समय 1950 और 1960 के दशक में अगर आप देखते हो तो हमारे यहाँ जो उद्योग थे उनकी शुरुआत हो रही थी, उनका उदय हो रहा था। अगर उस दौर में हम आयात को बढ़ावा देते, है ना, तो हमारे यहाँ के जो उत्पादक है पहली बात तो प्रतिस्पर्धा नहीं कर पाते, दूसरा आयात बहुत ज़्यादा तेजी से होने लग जाता। तो भारत ने केवल अनिवार्य चीज़ों को छोड़ करके जैसे मशीनरी, उर्वरक, पेट्रोलियम के ही आयात की अनुमति दे रखी थी। तो ध्यान रखिएगा, सभी विकासशील देश अपने डेवलपमेंट के शुरुआती चरणों में, है ना, सभी विकासशील देश अपने डेवलपमेंट के शुरुआती चरणों में जो उनके घरेलू उत्पादक होते हैं उनको कई तरीकों से फिर संरक्षण देते हैं। भारत ने करीब लंबे समय तक ऐसे संरक्षण दिए। फिर आता है उन्नीस सौ इक्यानवे का समय, आपको याद होगा एलपीजी रिफॉर्म्स आपने पढ़े हैं, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, है ना। तो सरकार ने अपनी नीतियों में कुछ बड़े परिवर्तन किए। सरकार ने ये सोचा कि अब जो भारतीय उत्पादक हैं अब वो लंबे समय तक उत्पादन करने में सक्षम हो गए हैं, अब हमें इन्हें विश्व के स्तर पर प्रतिस्पर्धा करने के लिए बाजार में उतार देना चाहिए, है ना, यानी वैश्विक प्रतिस्पर्धा से इनको जोड़ना चाहिए। उससे लाभ क्या होगा, जो उत्पाद है हमारे यहाँ जो बन रहे हैं उनके प्रदर्शन में सुधार होगा, हमारे यहाँ की गुणवत्ता बेहतर होगी, है ना। तो भारत ने जब ये डिसीजन लिया तो जो अंतर्राष्ट्रीय संगठन है उन्होंने भारत की मदद की, उन्होंने भारत का समर्थन किया। तो विदेश व्यापार और विदेशी निवेश पर जो अवरोध थे उनको काफी हद तक हमने क्या किया होगा, फिर हटा दिया होगा। इसका मतलब क्या था कि वस्तुओं का आयात और निर्यात अब काफी ज्यादा आसानी से हो सकता था और जो विदेशी कंपनियां थीं वो भारत में अपने कारखाने और अपने ऑफिसेस को स्थापित कर सकती थी। अब एक पॉइंट समझिएगा, सरकार द्वारा अवरोधों और प्रतिबंधों को हटाने की प्रक्रिया उदारीकरण के नाम से जानी जाती है। क्लियर हो गया? क्योंकि आपने समझ लिया ना कि अवरोध और प्रतिबंध क्या है। अवरोध और तो अवरोध और प्रतिबंधों को हटाने की प्रक्रिया ही उदारीकरण कहलाती है और व्यापार के उदारीकरण से व्यवसायी जो हैं उनको मुक्त रूप से निर्णय लेने की क्षमता प्राप्त होती है कि उन्हें क्या आयात करना चाहिए और क्या निर्यात करना चाहिए। अब सरकार नियंत्रण रखती है लेकिन पहले की तुलना में थोड़ा कम नियंत्रण रखती है।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब आपका जो अगला पॉइंट है वो है विश्व व्यापार संगठन का, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का। तो अभी आपने पीछे कुछ पॉइंटों को समझा है। आपने देखा कि बहुत प्रभावशाली जो अंतर्राष्ट्रीय संगठन थे उन्होंने भारत में विदेश व्यापार और विदेशी निवेश के उदारीकरण का क्या किया था, समर्थन किया था कि हाँ हाँ आप बहुत अच्छा कर रहे हो, आप बहुत उदारीकरण कर लो और इससे विश्व एकीकरण बढ़ेगा। और इन संगठनों का क्या मानना है कि विदेश व्यापार और विदेशी निवेश पर सभी अवरोधक जो भी आपने टैक्स वगैरह लगा रखे हैं वो क्या है, हानिकारक हैं, कोई भी अवरोधक नहीं होना चाहिए। तो देशों के बीच क्या हो, फिर free ट्रेड की बात आती है। क्या होना चाहिए, free ट्रेड होना चाहिए, यानी मुक्त व्यापार होना चाहिए और विश्व के सभी देशों को अपनी नीतियां उदार कर देनी चाहिए। इसे क्या कहते हैं, उदार नीतियां कहते हैं। यानी आप ज्यादा से ज्यादा जो निर्यातक है उनको छूट दे दें। तो विश्व व्यापार संगठन एक ऐसा ही संगठन है जिसका उद्देश्य क्या है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को आसान बनाना। विकसित देशों की पहल पर इसको शुरू किया गया था और जो विश्व व्यापार संगठन है वो व्यापार से संबंधित जो नियम है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से संबंधित जो नियम है उन्हें निर्धारित करता है और ये भी देखता है कि उन नियमों का पालन होता रहे। तो अगर आपके सामने विश्व व्यापार संगठन की बात आए तो याद रखिएगा विश्व के लगभग 160 देश इसके सदस्य हैं। ठीक है, हालाँकि विश्व व्यापार संगठन सभी देशों को मुक्त व्यापार की सुविधा देता है, लेकिन व्यवहारिक रूप में यह देखा गया है कि विकसित देशों ने अनुचित ढंग से अवरोधकों को बरकरार रखा है। विकसित देशों ने अनुचित तरीके से अभी भी जो ट्रेड बैरियर्स हैं वो लगा रखे हैं। दूसरी ओर अगर आप देखोगे तो विश्व व्यापार संगठन के नियमों ने विकासशील देशों के व्यापार अवरोधों को हटाने पर काफी ज्यादा जोर दिया और विकासशील देशों को कहा है कि भाई आप लोग ट्रेड बैरियर्स नहीं लगा सकते, यानी कि जो व्यवस्था है विकसित देशों के पक्ष में झुकी हुई दिखती है और इस पर ठीक-ठाक वाद विवाद होता रहता है। ठीक है, तो चलिए इसका एक विवाद देखते हैं, व्यापार व्यवहारों पर वाद विवाद। आपने पिछले कुछ चैप्टर्स में, जैसे मैं बोलूँ, आपने चैप्टर टू में देखा है कि भारत में अधिकांश रोजगार है ना, अधिकांश रोजगार जीडीपी का महत्वपूर्ण भाग कृषि क्षेत्र देता है। यानी भारत में जो ज्यादा से ज्यादा रोजगार है वो कहाँ से आते हैं, कृषि क्षेत्र अर्थात प्राथमिक क्षेत्र से आते हैं। इसकी तुलना में अगर आप विकसित देशों को देखोगे, ठीक है, जैसे अमेरिका या यूएसए की बात कर रहे हैं, तो क्या होगा वहाँ पर अगर आपको दिखता है तो कृषि का हिस्सा एक प्रतिशत से भी कम है, है ना, और कुल रोजगार में 0.5% है। इसके अलावा बावजूद इसके आप देखोगे कि अमेरिका में जहाँ इतने कम लोग कृषि जैसे जगहों पर मौजूद है, अमेरिकी सरकार उनको ठीक-ठाक फंडिंग करती है, ठीक है, बहुत ज़्यादा धनराशि उनको मिलती है। और इस भारी रकम का, का क्या करते हैं वहाँ के किसान, कृषि उत्पादों के लिए करते हैं, कृषि उत्पादों को उपजाएँगे और कम से कम कीमत में बेच देंगे, जो उनके पास अधिशेष बचेगा उसको पता लगा निर्यात कर देंगे। तो ऐसा जो खाद्यान्न होगा, आपको क्या लगता है अगर भारत में आए तो भारत में क्या होगा कि जो भारत की कीमतें हैं वो काफ़ी तेज़ी से गिरने लग जाएंगी, क्योंकि वहाँ का जो आयात है वो सस्ता है, कीमतें कम है। तो इसकी वजह से विकासशील देश विकसित देशों की सरकारों पर क्या करते हैं, सवाल खड़े करते हैं और वो कहते हैं कि हमने विश्व व्यापार संगठन के सभी नियमों के अनुसार व्यापार अवरोधक कम कर दिए हैं, लेकिन आप लोग इन नियमों को नज़रअंदाज कर रहे हैं। अभी आप जब वर्ल्ड ट्रेड के बारे में पढ़ोगे, विश्व व्यापार के बारे में पढ़ोगे, तो ये एक बड़ा मुद्दा है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के स्तर पर। और बेसिक बात यही है कि जब विकसित देशों को कहा जाता है कि आप लोग जो सहायता करते हो वो बंद करिए, तो फिर अगर आप लोग बंद नहीं करेंगे तो भाई क्या यह मुक्त और न्याय संगत व्यापार रह जाएगा? फिर ये नहीं रह जाएगा, है ना। चलिए अब एक बात आएगी कि भारत में वैश्वीकरण का प्रभाव क्या पड़ा। तो पिछले तकरीबन 20 सालों में भारतीय अर्थव्यवस्था के वैश्वीकरण ने एक लंबी दूरी तय की है, है ना। यानी भारत की जो अर्थव्यवस्था का वैश्वीकरण है वो काफी समय से चल रहा है। इसका लोगों पर क्या प्रभाव पड़ा है अगर आप ये समझें तो वैश्वीकरण और उत्पाद स्थानीय हो चाहे विदेशी हो, है ना, उनके बीच में एक बड़ी प्रतिस्पर्धा ने उपभोक्ताओं को, खास तौर से शहरी क्षेत्रों के जो उपभोक्ता है उनको लाभ दिया है। कैसे लाभ दिया है? उनको उपभोग करने के लिए, जैसा भी मैंने आपको पीछे बताया, बहुत सारे क्या मिल गए, विकल्प मिल गए। यानी सीधी सी बात यह है कि लाभ किसको होगा, जो उपभोग करने में सक्षम होगा, जिसको विकल्प मिल रहे हैं। तो धनी वर्ग के कौन खरीद पा रहा है ये सब चीजें? धनी वर्ग के शहरी उपभोक्ता, है ना, इन चीजों को खरीद सकते हैं और उनके सामने विकल्प भी ज्यादा आ गए हैं, तो वो अनेक हाई क्वालिटी की चीजें खरीद रहे हैं, काफी ज्यादा उत्पादों को कंज्यूम कर रहे हैं, कम कीमत में भी उन्हें ये सब चीजें मिल रही हैं। ये लोग पहले की तुलना में ज्यादा बेहतर जीवन स्तर इनका हो गया है, है ना। और जो उत्पादक हैं, जो निर्माता हैं, जो श्रमिक हैं, उन पर वैश्वीकरण का ऐसा प्रभाव नहीं पड़ा है। यानी कि पहले अगर आप 20 वर्षों में देखोगे तो मल्टीनेशनल कंपनियों ने भारत में अपने निवेश को काफी ज्यादा बढ़ा दिया है। क्या किया है? अपने निवेश को बढ़ा दिया है, जिसका मतलब ये हुआ कि भारत में निवेश करना उनके लिए लाभदायक है। तो आप दूसरा कहोगे शहरी उपभोक्ताओं को लाभ हुआ, मल्टीनेशनल कंपनीज को लाभ हुआ। तो कई मल्टीनेशनल कंपनी शहरी इलाकों के उद्योगों जैसे सेलफोन है, मोटर गाड़ी है, खाद्य पदार्थ है, यहाँ पर ठीक ठाक निवेश कर रहे हैं, है ना। और इन उत्पादों के अधिकांश जो खरीदार हैं वो कौन है? यही शहरी वर्ग के लोग हैं, है ना। और इन उद्योगों और सेवाओं में नए रोजगार भी उत्पन्न हुए हैं। साथ ही इन उद्योगों को कच्चे माल की आपूर्ति करने वाली स्थानीय कंपनियों को भी फायदा हुआ है। तो सर्विस सेक्टर यानी सेवा क्षेत्र को लाभ मिला है, स्थानीय कंपनियों को लाभ मिला है और शहरी लोगों को इसका लाभ मिला है। दूसरा अगर आप देखोगे तो कई सारी बड़ी भारतीय कंपनियां, कई सारी टॉप लेवल की यानी शीर्ष भारतीय कंपनियां भी इससे लाभान्वित हुई हैं। प्रतिस्पर्धा हुई है है ना। तो इन कंपनियों को नवीनतम तकनीक मिली है, उत्पादन प्रणाली इनकी बेहतर हुई क्योंकि उन्होंने निवेश किया है। जिनके उत्पादन के मानक हैं इन्होंने उनको बेहतर किया है। जैसे अगर मैं आपको एग्जांपल बताऊं, टाटा मोटर्स, है ना, टाटा मोटर्स का आप एग्जांपल ले सकते हो, इन्फोसिस का ले सकते हो, रेनबैक्सी जो दवाइयों की कंपनियां हैं, एशियन पेंट्स की कंपनी है, है ना। इसी तरह सुंदर फास्टनर्स एक कंपनी है जो नट बोल्ट बनाती है। तो इन सभी भारतीय कंपनियों को इससे काफ़ी ज़्यादा लाभ हुआ है और अब ये विश्व स्तर पर अपने आप को प्रसारित कर रही हैं। आज टाटा जो कंपनी है, आप देखोगे टाटा की गाड़ियां विदेशों में जा रही हैं। रेंज रोवर एक कंपनी है जो टाटा ओन करती है, जगुआर एक कंपनी है कार निर्माता जो टाटा ओन करती है। तो वैश्वीकरण ने सर्विस प्रोवाइडर कंपनियों को भी लाभ दिया है, खासतौर से आईसीटी वाली कंपनियां। तो एक भारत की कंपनी अगर लंदन के लिए एक पत्रिका का प्रकाशन कर रही है तो एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। इसके अलावा आप कॉल सेंटर्स के उदाहरण देख सकते हो, भारत में चलने वाले कॉल सेंटर अमेरिकी लोगों को सर्विसेज देते हैं, है ना। इसी तरह से डेटा एंट्री के कई सारे कार्य हैं, इंजीनियरिंग के कई सारे कार्य हैं जो भारत में सस्ती कीमतों पर उपलब्ध होते हैं। इसके अलावा विदेशी निवेश को आकर्षित करने के लिए क्या-क्या कदम उठाए गए हैं, इस पर भी सवाल सीधे तौर पर पूछा जा सकता है। एक प्रश्न का उत्तर है जो आपके सामने लिखा है, इसको समझ लीजिए। एग्जाम्पल में इस पुस्तक ने क्या बताया है। हाल के वर्षों में भारत की केंद्र एवं राज्य सरकारें भारत में निवेश के लिए विदेशी कंपनियों को आकर्षित करने के लिए कई सारे कदम उठा रही हैं, है ना। तो औद्योगिक क्षेत्र जिन्हें खास तौर से विशेष आर्थिक क्षेत्र कहा जाता है, आपने स्पेशल इकोनॉमिक जोन के बारे में सुना होगा, है ना, EEZ बोलते हैं, स्पेशल इकोनॉमिक जोन। तो इनकी स्थापना की जा रही है। क्या होते हैं स्पेशल इकोनॉमिक जोन? जहां पर विशेष रूप से आर्थिक गतिविधियां संचालित की जा सकें। किस तरह की गतिविधियां? जहां पर उच्च स्तरीय, विश्व स्तरीय बिजली हो, पानी हो, सड़क हो, है ना, परिवहन हो, भंडारण हो, मनोरंजन की सुविधाएं हो, शैक्षणिक सुविधाएं हो। बेसिकली आप कहोगे आपको एक ऐसा मेट्रोपॉलिटन सिटी जहां पर ये सभी सुविधाएं आपको मिल सकती हैं, है ना। तो क्या होते हैं, एक हब के रूप में डेवलप हो जाते हैं। तो विशेष आर्थिक क्षेत्र में उत्पादन इकाइयां स्थापित करने वाली कंपनियों को शुरुआती पांच वर्षों तक कोई टैक्स भी नहीं देना है। तो बेसिकली सरकार क्या कर रही है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस कर रही है। क्या कर रही है? ईज ऑफ डूइंग बिजनेस। ये शब्द आपने खूब पढ़ा होगा, खूब सुना होगा। इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब यही होता है कि व्यापार करने में आप आसानियां पैदा करो। आप जब इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छे नहीं बनाओगे, आपकी सड़कें खराब होंगी, तो जो कंपनियां निवेश करेंगी, अब पता लगा उसको अपना माल लेकर के एक शहर से दूसरे शहर जाना है, आपकी सड़कों पर इतना ट्रैफिक होता है कि सुबह से लगा के उनके ट्रक शाम तक खड़े रहते हैं, उनके माल की आपूर्ति समय पर नहीं हो पाती, आपके यहाँ बिजली ही नहीं आती है चार चार पाँच पाँच दिन, अब पता लगा उनको जनरेटर चलाने पड़ रहे हैं, अतिरिक्त खर्च करना पड़ रहा है। आपके यहाँ जो कार प्रणाली है इतनी महंगी है कि बेसिकली अगर उन्हें कोई फ़ाइल पास पारित करानी है तो आप लोग 50-50 दिन लटकाए रहते हो, लाल फीता शाही इसको कहते थे। तो ऐसी चीज़ों के होने के चलते जो कंपनियाँ हैं वो निवेश नहीं करेगी, तो आपको क्या करना है, इन चीज़ों को सुधार देना है। तो विदेशी निवेश आकर्षित करने के लिए श्रम कानूनों में लचीलापन लाने की अनुमति दे, दे दी है सरकार ने, है ना। श्रम कानूनों में लचीलापन का मतलब क्या है, उन्हें अब कई सारे श्रमिक अधिकारों से छूट मिल सकती है। जैसा आपने पीछे देखा था कि अब श्रमिकों के अधिकारों के लिए भी, श्रमिकों के अधिकारों के संरक्षण के लिए भी कई सारे नियम हैं, है ना। हाल के वर्षों में सरकार ने कंपनियों को कई सारे नियमों से छूट लेने की अनुमति दे दी है। अब वे नियमित आधार पर श्रमिकों को रोजगार देने के बजाय कंपनियों में जब काम का दबाव हो, ठीक है, तो छोटी अवधि के लिए श्रमिकों को काम पर रख लेते हैं, कॉन्ट्रेक्चुअल लेबर, ठीक है। आपने एक शब्द सुना होगा गिग Economy, किसी अब अगली क्लास में आपको गिग Economy के बारे में समझाऊँगा, तब आप समझिएगा कि गिग Economy क्या होती है। ऐसे बहुत सारे टर्म है जो आपसे पूछे जाएँगे। तो कंपनी की श्रम लागत में कटौती करने के लिए ऐसा करते हैं कि भाई ज़्यादा ऑपरेशनल कॉस्ट ना आए। फिर भी विदेशी कंपनियाँ अभी भी संतुष्ट नहीं है और श्रम कानूनों को और अधिक लचीला करने की मांग कर रही हैं। अगर सरकार ऐसा करती है तो बताइए इससे किसको नुकसान होगा? इससे हमारे देश के काम करने वाले लोगों को, श्रमिकों को नुकसान होगा, क्योंकि फिर कंपनियाँ उन्हें अपने हिसाब से रखने लग जाएँगी। ऐसे में जो श्रमिक संगठन है वो इसका विरोध करते हैं, है ना। चलिए इस बात को याद रखिएगा कि Economy किस तरह से अलग-अलग डायमेंशंस को कवर करती है। आगे बढ़े, अब बढ़ती प्रतियोगिता का एक और एग्जाम्पल लेते हैं। देखिए एक एग्जाम्पल है, बहुत अच्छा है, ध्यान से समझिएगा इसको भी। एक रवि नाम का व्यक्ति है। कौन है? रवि। उसे अपेक्षा नहीं थी कि उसे एक उद्योगपति के रूप में अपने जीवन की छोटी अवधि में ही संकट का सामना करना पड़ेगा। अब देखिए प्रतियोगिता किस तरह से नुकसानदायक हो सकती है, इसको भी समझना है। तो रवि ने उन्नीस सौ बानवे में क्या किया था, तमिलनाडु के एक औद्योगिक शहर होसुर में संधारित्र यानी कैपेसिटर होता है, क्या होता है? कैपेसिटर। तो कैपेसिटर का एक बिजनेस शुरू किया और उसके लिए उन्होंने क्या किया कि बैंक से जाकर लोन ले लिया। अब जो कैपेसिटर है उसका यूज कहाँ होता है? टेलीविजन में होता है, ट्यूबलाइट में होता है, घरों में जो इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है उसमें होता है। तीन सालों के अंदर वे अपने उत्पादन का विस्तार करने में सक्षम हो गए और कंपनी ने लगभग 20 कर्मचारियों को रख लिया। उनका काम बहुत अच्छा चल रहा था। अब कंपनी को दिक्कत कब आई? बानवे से वो 2001 तक अच्छा काम करते रहे। 2001 में विश्व व्यापार संगठन का एक समझौता हुआ जहाँ पर जो कैपेसिटर थे अब उनको इंपोर्ट कर सकते थे। क्या कर सकते थे? इंपोर्ट कर सकते थे, क्योंकि सरकार ने कैपेसिटर पर लगे हुए जो आयात पर प्रतिबंध थे उसको हटा दिया। तो जो टेलीविजन कंपनियाँ थी जो इनसे कैपेसिटर खरीदती थी, है ना, कई सारे पुर्जे थोक में खरीद लेती थी, तो अब इनको फिर जो आयात की गई वस्तुएँ थी, आयात किए गए कैपेसिटर थे, उनकी तुलना में काफी महँगे पड़ने लगे, लगभग दोगुनी कीमत तक। तो उन्होंने इनसे आयात करना बंद कर दिया। अब आप देखोगे कि वर्ष 2000 में निर्मित संधारित्रों के आधे से भी कम संधारित्रों का ये निर्माण करते हैं, यानी उससे भी कम कैपेसिटर ये बनाते हैं, और केवल सात श्रमिक इनके यहाँ काम कर रहे हैं। तो क्या हुआ, उस प्रतिस्पर्धा का इनको नुकसान हुआ। इसके अलावा प्रतिस्पर्धा और अनिश्चित रोजगार भी यहाँ पर जुड़ता है, यानी अब आपको वैश्वीकरण के कुछ लाभ और कुछ नुकसान समझ में आने लग जाएँगे। तो वैश्वीकरण और प्रतिस्पर्धा के दबाव ने श्रमिकों के जीवन को व्यापक रूप से प्रभावित किया है। बढ़ती प्रतिस्पर्धा के कारण जो अधिकांश नियोक्ता है वो इन दोनों श्रमिकों को रोजगार देने में लचीलापन पसंद करते हैं। मतलब क्या हुआ कि जब काम की आवश्यकता होगी तब काम ले लो, जब काम की आवश्यकता नहीं होगी तो हर महीने आपको तनख्वाह नहीं मिलेगी। अब आप चले जाइए, घर पर बैठी जो करना है करिए, जब काम होगा तो बुला लेंगे। तो रोजगार सुनिश्चित नहीं है। आपको क्या समझ में आ रहा है? आप किसी भी तरह का रोजगार सुनिश्चित नहीं है। और भारत में वस्त्र निर्यात उद्योग प्रतिस्पर्धा के दबाव को देखिए किस तरह से सहन कर रहे हैं। कितने सारे वर्कर हैं जिन्हें ये भी नहीं पता कि आने वाले समय में अगर आवश्यकता नहीं पड़ी तो उनको फिर उस कंपनी से, उस फैक्ट्री से हटा दिया जाएगा। तो एक और एग्जाम्पल है, देखिए जब तक आप एग्जाम्पल्स नहीं पढ़ेंगे, क्या नहीं पढ़ेंगे, एग्जाम्पल्स नहीं पढ़ेंगे, तब तक आप प्रश्न का उत्तर लिखने के लिए कच्चा माल नहीं ला पाएँगे। क्या नहीं ला पाएँगे? कच्चा माल नहीं ला पाएँगे। तो अगर आपको किसी प्रश्न का उत्तर लिखना है तो आपके पास इन एग्जाम्पल्स को समझना बहुत आवश्यक है। Economy कोई ऐसी चीज नहीं है कि मैं आपको बोल दूँगा और आप रट लोगे, आप भूल जाओगे। इसलिए बहुत जरूरी है कि आप इन एग्जाम्पल्स को समझने की कोशिश करो। तो अमेरिका और यूरोप में वस्त्र उद्योग के लिए एक बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियाँ हैं, वो भारतीय निर्यातकों को वस्तुओं की आपूर्ति के लिए ऑर्डर देती हैं। वो कहती हैं कि भारत में जो निर्यातक है आप लोग बना के हमको भेज देना। तो विश्वव्यापी नेटवर्क से युक्त बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियाँ लाभ को मैक्सिमाइज करने के लिए, यानी अधिकतम करने के लिए सबसे सस्ती चीजें खोजते हैं कि भाई तुम हम की पता लगा भारत से ये मिल जाए, वियतनाम से हम श्रमिक उठा लें, कहीं से कुछ और उठा लें, जहां जहां जो जो सस्ता मिल जाए वो सब उठाओ और प्रोडक्ट अपना बना दो। ठीक, तो इन बड़े ऑर्डरों को प्राप्त करने के लिए भारतीय वस्त्र निर्यातक जो हैं वो क्या सोचते हैं कि हम अपनी लागत कम कर दें। अगर हम कम लागत करके ऑप्शन देंगे कंपनी को तो कंपनी हमको काम दे देगी। ठीक है, और ऐसा करना उनको कच्चे माल के लिए तो पॉसिबल नहीं है, उन्हें कच्चा माल तो अच्छी कैटेगरी का ही चाहिए, अन्यथा अगली बार कंपनी उनको ऑर्डर देगी नहीं। तो मजबूरी क्या है कि जो श्रम लागत है, जो नियोक्ता है वो श्रम लागत में कटौती करें। तो पहले कारखाना श्रमिकों को स्थायी आधार पर रोजगार वो देते थे, लेकिन अब कैसे देते हैं? स्थायी आधार, अस्थायी आधार पर देते हैं, ताकि श्रमिकों को साल भर उन्हें वेतन ना देना पड़े। बहुत लंबे कार्य घंटों तक काम करना पड़ता है और अत्यधिक मांग की अवधि में नियमित रूप से रात में भी उन्हें काम करना पड़ता है।
और मजदूरी क्या है, काफ़ी कम है। तो अपनी रोजी रोटी के लिए मजबूरी में वो लोग अतिरिक्त काम करने के लिए भी विवश हो जाते हैं। इस बात को याद रखिएगा। मैं आपको एक कपड़ा श्रमिक का एक एग्जाम्पल बताता हूँ जो इसी पुस्तक से है। पैंतीस वर्षीय सुशीला है। कौन है? पैंतीस वर्षीय एक महिला है जिनका नाम है सुशीला। उनकी एक बार कहानी को समझिए, आपको बात और स्पष्ट होगी। दिल्ली के वस्त्र निर्यातक उद्योग में एक श्रमिक के रूप में कई सालों से काम कर रही है। उनकी जो फैक्ट्री है वो कपड़ों को एक्सपोर्ट करती है, ठीक है। शुरुआत में वो एक स्थायी श्रमिक के रूप में नियुक्त की गई थी। तब उनको क्या मिलता था? हेल्थ इंश्योरेंस मिलता था, भविष्य निधि मिलती थी। अतिरिक्त जब वो एक्स्ट्रा वर्क कर लेती थी तो उनको उसके लिए दुगनी से भी ज़्यादा मजदूरी मिल जाती थी। 1990 के दशक में 90 के दशक के अंतिम सालों में सुशीला जिस फैक्ट्री में काम करती थी वो क्या हुई, बंद हो गई। छह महीने तक उन्हें रोजगार नहीं मिला, तलाश करती रही। फिर एक जगह को नौकरी मिली भी तो अपने घर से लगभग तीस किलोमीटर दूर पे वो जाती थी। इस फैक्ट्री में काम करती थी एक अस्थायी श्रमिक के रूप में, है ना। काम करते उन्हें कई साल बीत चुके हैं, उसके बावजूद वो अभी भी अस्थायी है। पहले की तुलना में आधे से भी कम वेतन मिलता है। सुबह साढ़े सात बजे काम पे चली जाती हैं, रात को दस बजे वापस आती हैं। एक भी दिन अगर उन्होंने काम ना किया उसका मतलब उनको मजदूरी नहीं मिलेगी। उनके घर के पास की जो फैक्ट्रियाँ हैं उनके पास बहुत ऑर्डर आते हैं, इसलिए वो मजदूरों को, श्रमिकों को बहुत कम वेतन देते हैं। और यही स्थिति अमूमन वस्त्र उद्योग में या अन्य कई सारे उद्योगों में भारत के अंदर देखने को मिल रही है। तो ये एक बड़ा नुकसान है ग्लोबल ग्लोबलाइजेशन के अंतर्गत। तो इसी का जो अगला पॉइंट है वो क्या है? न्याय संगत वैश्वीकरण के लिए संघर्ष, संघर्ष हो रहा है। तो आपने अभी तक जितने एग्जाम्पल देखे हैं तो आपको एक बात समझ में आई कि वैश्वीकरण की स्थितियाँ सभी के लिए लाभदायक नहीं है, है ना। कुछ को फायदा हो रहा है, कुछ को नुकसान हो रहा है। जो शिक्षित लोग हैं, जो स्किल्ड लोग हैं, उन्होंने तो वैश्वीकरण से काफी सारे नए अवसरों को देखा, नए लाभों को प्राप्त किया, सर्वोत्तम इसका इस्तेमाल किया। दूसरी ओर कई सारे ऐसे लोग हैं जिनको इसका लाभ नहीं मिल पाया, है ना। लेकिन वैश्वीकरण आज के समय की सच्चाई तो है ही, लेकिन सवाल क्या है कि इसको हम कैसे और ज़्यादा न्यायसंगत बना सकते हैं। लाभ मिल रहा है, जिसको नहीं मिल रहा उसके लिए भी लाभकारी बना दे, तो सभी के लिए मौके सुनिश्चित हो सके, अवसर मिल सके और बाकी सभी की इन लाभों में हिस्सेदारी हो सके। तो सरकार इसे बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। उसकी नीतियां ऐसी ना हो कि केवल धनी और प्रभावशाली लोगों को ही लाभ पहुंचाएं, है ना। उन्हें सभी लोगों के हितों का संरक्षण करना चाहिए। अगर आप वैश्वीकरण का कोई कंक्लूजन लिखोगे तो इस तरह से इसको लिखिएगा, है ना। कुछ उपाय हैं जो सरकार अपना सकती है, कर सकती है, जैसे श्रमिक कानूनों का उचित रूप से कार्यान्वयन कराए। किसका? श्रमिक कानूनों का, जिसमें कानून के घंटे वगैरह निर्धारित रहते हैं, ताकि उनका शोषण ना हो सके, श्रमिकों को अपने अधिकार मिल सके। जो छोटे उत्पादक हैं उनको कार्य निष्पादन में यानी उनके वर्क प्रोफ़ाइल में सुधार के लिए तब तक मदद कर सकते हैं जब तक वो प्रतिस्पर्धा करने में सक्षम ना हो जाए। अगर ज़रूरी हो तो सरकार व्यापार और निवेश के जो अवरोधक है उनका उपयोग कर सकते हैं, कोई टैक्स लगा सकते हैं ताकि उन छोटे किसानों को, छोटे मजदूरों को, छोटे उत्पादकों को लाभ मिल सके, है ना। तो क्या कहेंगे, न्याय संगत नियमों के लिए विश्व व्यापार संगठन से समझौते भी कर सकते हैं हम, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन और सरकार करती भी है, ऐसा नहीं मैं आपको जो उदाहरण बता रहा हूँ केवल कहने के लिए नहीं, सरकार ऐसा करती भी है। और विश्व व्यापार संगठन में विकसित देशों के वर्चस्व के विरुद्ध जो अन्य विकासशील देश है उनको मिलकर के लड़ना भी पड़ेगा और वो अपनी आवाज उठाते भी हैं। और आप पिछले कई सारे देशों में देखोगे तो अलग-अलग अभियानों में लोगों ने एकजुट होकर के इस तरह के विरोध किए हैं, चाहे वो विश्व व्यापार संगठन हो या अन्य तरह के निवेश से जुड़े हुए सरकारों के निर्णय हो। इससे आपको ये दिखता है कि न्याय संगत वैश्वीकरण का जो संघर्ष है उसमें कई सारे लोग भूमिका निभा रहे हैं। या आपके सामने हांगकांग का एक दृश्य है जहाँ पर कई सारे लोग सड़कों पर आकर के डब्ल्यूटीओ के खिलाफ फिर प्रदर्शन कर रहे थे। 2005 का ये दृश्य है आपके सामने, ठीक है। तो चलिए अब कुछ सारांश पर डिस्कस कर लें। सारांश आपने कई सारी चीजों को देख लिया है, एक बार इसको आप पढ़ लीजिएगा, इसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट बातें कही गई हैं, लगभग वही है। देखो चैप्टर जब आपने पढ़ लिया है आप एक बार उसका सारांश जरूर पढ़ लीजिए। सारांश से क्या है, आपको तुरंत के तुरंत एट द टाइम अभी सभी चीजें रिकॉल हो जाएँगी, जिससे आपको दोबारा फिर पढ़ने की मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है। हम कुछ सवालों को जरूर देख लेते हैं कि प्रश्न किस तरह के इस चैप्टर में पूछे गए हैं। पहला प्रश्न क्या है, वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं, शब्दों में स्पष्ट कीजिए। मुझे पूरा भरोसा है कि टॉपिक करने के बाद आप इसका उत्तर लिख पाओगे। अगला क्या है, भारत सरकार द्वारा विदेश व्यापार एवं विदेशी निवेश पर अवरोधक लगाने के क्या कारण हैं, इन अवरोधकों को सरकार क्यों हटाना चाहती थी, है ना, ये भी मैंने अभी आपको बताया। श्रम कानूनों में लचीलापन कंपनियों को कैसे मदद करेगा। अगला, दूसरे देशों में बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ किस प्रकार उत्पादन या उत्पादन पर नियंत्रण स्थापित करती हैं। अगला, विकसित देश विकासशील देशों से उनके व्यापार और निवेश पर उदारीकरण क्यों चाहते हैं। क्या आप मानते हैं कि विकासशील देशों को भी बदले में ऐसी मांग करनी चाहिए, है ना। अगला क्या है, वैश्वीकरण का प्रभाव एक समान नहीं है, इस कथन की व्याख्या कीजिए अपने शब्दों में। बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है और ये सभी सवाल इंपॉर्टेंट है, इनके अगर आपको आंसर आ रहे हैं तो बहुत अच्छा है। अब आ जाएँगे, मुझे पूरा भरोसा भी है और जिस तरह से चैप्टर दिया है बहुत आसान भाषा में है ये। तो व्यापार और निवेश नीतियों का उदारीकरण वैश्वीकरण प्रक्रिया में कैसे सहायता पहुंचाती है।
विदेश व्यापार विभिन्न देशों के बाजारों में एकीकरण में किस तरह मदद करता है, कुछ उदाहरण से आपको व्याख्या करनी है। अगला, वैश्वीकरण भविष्य में जारी जारी रहेगा। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि 20 साल बाद विश्व कैसा होगा? एक रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पर सुमेलित करना है। क्या बहुराष्ट्रीय कंपनियां छोटे उत्पादकों से सस्ते दरों पर क्या खरीदती हैं? मोटर गाड़ियां, कपड़ा, जूते, चप्पल, खेल के सामान, कॉल सेंटर, टाटा मोटर्स, व्यापार अवरोधक। ठीक है, क्या खरीदती हैं? कपड़ा, जूते, चप्पल और खेल के सामान। अगला क्या है? आयात पर कर और कोटा का उपयोग व्यापार नियमन के लिए किया जाता है। किस तरह के व्यापार नियमन के लिए? व्यापार अवरोधक के रूप में, है ना। अगला क्या है? विदेशों में निवेश करने वाली भारतीय कंपनियां कौन सी? टाटा मोटर्स और इन्फोसिस वगैरह। आईटी ने सेवाओं के उत्पादन में सहायता की है। किस तरह की सहायता की है? Call centre. अगला क्या है? अनेक बहुराष्ट्रीय कंपनियां ने उत्पादन करने के लिए निवेश किया है मोटर गाड़ियों वगैरह में। ठीक है, यहाँ पर आपको विकल्पीय प्रश्नों को सॉल्व करने का अभ्यास करना है। वैश्वीकरण ने विगत दो दशकों में तीव्र आवागमन देखा है, कहाँ पर देखा है? विश्व ने देशों के देशों में बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा निवेश का सबसे अधिक सामान्य मार्ग कौन सा है? कारखाने लगा दो, कंपनियों को खरीद लो या स्थानीय कंपनियों से साझेदारी कर लो। इसी तरह वैश्वीकरण ने जीवन स्तर के सुधार में सहायता पहुंचाई है सभी लोगों के, विकसित देश के लोगों के, विकासशील देशों के श्रमिकों के, या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो आपको ये बताना है कि किसको सबसे ज्यादा लाभ हुआ है। ठीक है, तो उम्मीद है आज के इस डिस्कशन में आपने काफी कुछ सीखा होगा। कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए कि ये जो इकोनॉमी वाली खास तौर से NCERT है वो आपके लिए कितनी मददगार साबित हो रही है, क्योंकि इकोनॉमी का सेक्शन मतलब वैसे तो मैंने अभी तक शुरू नहीं किया था, बट इकोनॉमी की NCERT से ही मैंने अर्थव्यवस्था का सेक्शन आप लोगों के लिए शुरू किया है। हालांकि करंट अफेयर पर हम चर्चा करते रहते हैं, लेकिन इस पर आपका दिया गया रिव्यू भी बहुत महत्वपूर्ण होगा। इसके अलावा स्पेशल क्लास का लिंक मैंने आपको बता दिया है, Telegram चैनल का नीचे कमेंट सेक्शन में दिया है, तो आप उस पर जाकर के उसको ज्वाइन कर लीजिए ताकि क्लासेस में भी आप आ सकें और अपनी तैयारी बेहतर तरीके से कर सकें। तो पढ़ते रहिए, अपना खूब सारा ख्याल रखिए। मिलते हैं अगली क्लास में। शुक्रिया।